दिल्ली चुनाव के लिए लगभग सभी पार्टियों ने अपनी कमर कस ली है। वहीं आज दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के प्रमुख Arvind Kejriwal विधानसभा चुनाव के लिए नई दिल्ली विधानसभा सीट से नामांकन दाखिल करेंगे। नामांकन के पहले केजरीवाल ने अपनी मां का आशीर्वाद लिया। साथ ही आम आदमी पार्टी काफी जोर शोर से चुनाव प्रचार कर रही है। इस चुनाव में केजरीवाल को उनकी पत्नी सुनीता केजरीवाल, बेटी हर्षिता केजरीवाल और बेटा पुलकित केजरीवाल का साथ भी मिल रहा है। चुनाव से पहले केजरीवाल के परिवार वाले भी जमकर प्रचार में जुट गए हैं। बेटी हर्षिता और बेटा पुलकित हाथों में आम आदमी पार्टी का पाँच साल का रिपोर्ट कार्ड लेकर कैंपेन कर रहे हैं, तो वहीं उनकी पत्नी सुनीता भी लोगों से वोट की अपील कर रही हैं। बता दें, हर्षिता ने चुनाव में पिता का साथ देने के लिए ऑफिस से पाँच महीने की छुट्टी ली है। Arvind Kejriwal की पत्नी सुनीता भी बच्चों के साथ मिलकर कैंपेन में कड़ी मेहनत कर रही हैं। वहीं सभी के घर घर जाकर लोगों को आप सरकार के पाँच साल के रिपोर्ट कार्ड दिखा रही हैं। इसी के चलते सुनीता केजरीवाल का कहना है कि इस बार आम आदमी पार्टी प्रदूषण और स्वच्छता को लेकर बहुत अच्छे से काम करेगी। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.